नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू दी चैनल, I just hope कि आप सो बहुत ही अच्छे से होंगे तो आप सबको मेरी तेरप से दिवाली की धेर सारी सुब कामना है दिवाली का नाम सुनते ही दोस्तों, मेरे दिमाग में कुछ चीज़े आते हैं लाइक वो सजा हुआ घर, रंगोली, कलरफुल सी, एंड टेस्टी टेस्टी खाना, प्लस दिये, पटाके एंड हम सब यही चाहते कि हमारी दिवाली कुछ ऐसे ही गुजरे तो चलिए, इस वार 2023 में हम लोगों ने दिवाली को किस तरह से मनाया, मैंने अपने घर को किस तरह से सजाया, वो मैं आपको दिखाती हूँ तो सबसे पहले में स्टार्ट करती हूँ अपने इंटरंस है, तो छोटा से इंटरंस है, विकर हमारा जो फ्लाइठ एक दम से कॉर्नर बेहे तो इतना जगा नहीं मिल पाता है, जितना मिल रहा है, उसमें हम लोग अज़स्ट करते हैं, तो यहां पर सामने देख रहे हो, ए यह कुछ चीजे जो रहते हैं, कुछ चीजे हमेशा रहते हैं, कुछ चीजे अभी मैंने लगाया है, और के जस्ट यह राइट साइड हिसे में, गणपती बापा, यह मतलब जब से हमारा घर है, गणपती बापा यहीं पर हमने सापित किया है, गणपती बापा को, बस यह जो देख रहे हो, बहुत ही सुंदर प्यारा मुझे लगा, ये एक मेले से मैंने खरीडा था, तो दोनों तरफ मैंने लगा दिया, फिर गणपती बापा के नीचे जो फ्लोर है, वहां पर मैंने इस तरह का उरली सजाया है, ये मैंने अमेजॉन से परचेस किया था, उसमें ग की तरफ देखते हैं, तो यहां से ये रहा हमारा मंदिर, तो मंदिर को सिंपल, जो नैचरल फूल आते हैं, गेंदे के फूल, गुलाब के फूल, उससी से मैंने सजाया है, और मंदिर के एकदम सामने, ये जो एरिया है, यहां पर एक छोटा सा रैक रहता है हम लोगों का, तो इस रैक में अक्चुली बैक्स वगेरे सब रहते हैं, उसके ऊपर मैंने कुछ ऐसा अरेंजमेंट किया है, इस बार ये अमेजोन से मैंने पर्चेस किया था, पर जूट टाइप का है, बहुत अच्छा लगा कलर, और उसके ऊपर ऐसे कुछ मैंने सजाय हुआ है, तो य उसके अंदर मैंने रख दिया, और ये बीच में आप दो देख रहे हो, ये हूम सेंटर से मैंने पर्चेस किया था, तीन का सेट है, एक मैंने यहां पर रखा है, और दो बाकी जो दो है वो डाइनिंग टेबल के ऊपर, फिर बीच में बुद्धा जी, उनके पीछे कुछ प्लांट्स, और ये कुछ, कैंडल, और बड़े-बड़े कैंडल होल्डर्स, जैसे हम उपर चरते ही, जो सुबलाब देख रहे हो, ये DIY है, चोटे-चोटे कैंबस के उपर मैंने पेंट किये है, और उसके उपर ये इसपार का रिसेंट अडिशन है, तो जो कि बहुत ही प है, तो सीटर सोफा, तो इसको मैंने दिवाली के लिए इस तरह थोड़ा सा वाइट, बेज, ग्रिय, एंड येलो, इस तरह से मैंने सचाय हुआ है, कुछ ये जो डोर स्क्रीन देख रहे हो, दो येलो बाले मेरे पास थे, लेकिन बीच में जो है, इस पर मैंने आमेसों से म मैंने बिचाया है, तो इसके उपर एक येलोग अलगाद उपड़ा है, जो भी कुशन मेरे पास थे, जो मुझे लगे की थोड़ा फिस्टिब जो है, वो फिस्टिब डिकार में जाएंगे, तो वो मैंने यहां पर विचाया, फिर उपर आपने एक घड़ी देखा, एक हैं समझ लो, जो कि हम लोग एक बेड की तरह भी यूज करते हैं, कभी-कभी, तो यहां पर इस वाले एरिया को मैंने, जो भी थे मेरे पास सामान, कुछ भी नया मैंने खरीदा नहीं इस बार इसके लिए, तो जो थे, उसी को बेज एंड मरून, ऐसे मैंने इस से कंबिनेशन म यहां पर रखा है, तो यहां से, और उसके साइड में एक लाउंच चेर भी है, उसके पास पर हम लोग जाएंगे, लेकिन फिल्ल हम लोग देखे हैं, दिवान सेट के ओपर मैंने क्या स्प्रेड किया है, तो यह जो आप स्प्रेड देख रहे हो ना, यह एक डोर स्क्रीन ह तो उसी को मैंने आपर इचा दिया, विकाज यह बहुत ही एक फेस्टिव लुक क्रियेट कर रहा था, फिर सब बेज और मरून कलर में और बीच में, यह चिल ही वाला, जो बहुत ही मुझे प्यारा लगा, होम टाउन से मैंने रिसेंटली पर्चेस किया है, तो उसको बीच अफाट की देखते तो इसी के ऊपर, आच लेट के टी वी देखते हैं तो इसके साइड में यह एक हैं धाटाचेट चेर है तो यह हम पर पूर बूपू डार्क बू में उनके उपर वाइट कलर मेंने जिसे ऊस्ता सोपर में, उसी तरह का मैंने वहां पर भी spread किया है और उसके उपर एक कलरफुल सा कुशन जो मेरी बच्ची को बहुत पसंद है इसलिए वो हमेशा जित करती कि नहीं इसके उपर यह डाल दो फिर दोस्तों वहां से जैसे हम डाइनिंग टेबल की तरफ बढ़ते हैं यह रहा हमारा डाइनिंग टेबल फोर सिट वाला इसको मैंने बहुत ही सिंपल रखने की कोशिश किया है वाइट कलर का टेबल क्लॉथ है और उसके उपर यह ग्रीन और इसे पोलका डॉट्स में यह रनर और चार मैट में रखे हैं यह में होम टाउन से लाई ही और बीच में अगर आप देखते हो तो बीच का भी बहुत सि बीच में चोटा सा ट्रे है ट्रे के अंदर भी यह एक पॉट है जिसमें मैंने यह जर्बरा फ्लावर्स को रखा है तो इसे मतलब जर्बरा फ्लावर्स रखने से बहुत ही सुंदर प्रियेट होते उनका स्मेल भी आता है बहुत ही अच्छा लगता है तो ऐसे पीछे भी आप देख रहो वहां पर भी मैंने फ्लावर रखा है यह कुछ एक मेले से लाई थी तो इसको यहां पर रख दिया है तो यह एरिया कुछ ऐसे सिंपल रखा है और यहां पर यह कंटेनर्स बहुत ही ब्यूटिफल से कंटेनर्स दिवाली के लिए मैंने आड किया है होम हैं तो यह बहुत ही क्यूट से कंटेनर से कवर के साथ आये हैं तो आप लोग बताना कैसा लग रहा है यह डाइनिंग टेबल और वहां पर पीछे जो देख रहो धूप जो निकलता ना बहुत ही सुन्दर लगता उसको भी मैंने यहां पर रखा है और जैसे हम डाइनिंग एंड ऐसे कुछ कॉंबिनेशन में अभी है रिसेंटली मैंने मेकोवर किया था तो इतना कुछ मैंने नहीं किया है बस थोड़ा बेट से चेंज कर दिया डोर स्क्रिन बगेर है चेंज किये और थोड़े से फूल यहां पर मैंने रख दिये तो यह कुछ ऐसा दिखा है यह म मैंने रिलायन स्ट्रेंड से खरीदा था लिविंग स्पेस का बहुत ही सुन्दर कॉंबिनेशन है और यहां पर मैंने उसके साथ और कुछ कुछ रखे हैं और यहां से सामने से यह वाला एरिया कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है और यह जो कुछ से डॉल देख रहे हो इसका मैंने रखने के कोशिश किया हैं और यह मेरे पति वाला साइड है यहां पर भी थोड़ा थोड़े लाइफ जो जरवियर ही आ रखा है एंड साइड पर यह जो फ्लोर लाम देख रहे हो यह सारे चीज़े मतलब रहते ही यहां पर थोड़ा से इसको मैंने क्लीन कर दिया एंड यह लाइट जब ऐसे मतलब स्प्रेड होके रहता है बहुत ही अच्छा लगता है और उपर वाले अरिया पर आप देख रहे हो यह कुछ छोटे-छोटे क्यूट से चीज़े में यहां पर रखे हैं और यह सारी चीज मतलब अभी मैंने अड़नी किया यह जब से बेड्रूम मैंने सजाया है स्टाइटिंग से ऐसे ही है कुछ चेंज किया नहीं है कभी-कभी कुछ अड़ होते हैं लेकिन बस ऐसे ही है यह तीन बास्केट, कलरफुल जूट के बास्केट यहां पर रखे हैं यह है मेरा वाला साइट, तो यहां पर उसी तरह के बास्केट पर मैंने चार्जर यह जो साइट पर यह बुद्धा जी देख रहे हैं, मुझे बहुत पसंद है मौनिंग में उठके में उनका ही चेहरा देखके मुझे इतने पसंद आई है तो मेरे साइट पे सब कुछ रेड रेड है, वाइट रेड कॉंबनेशन और जैसे उपर चलते हैं जैसे मेरे पती वाला साइट था, एक्जाक्ली उसी तरह यहां पर भी छोटी-छोटी चीजों से यहां पर सजाया है तो इस बार का जो रीसेंट अडिशन है यह बेडरूम में है, बहुत ही प्यारा सा अर्बन स्पेस का बहुत मतलब इतना सुंदर लगा पस इसको डालने से ही ना पुरा बेडरूम का मुझे लगा चेंज हो गया पुरा लुक, आप लोग बताना कैसा लग रहा है आपको और यहां पर यह चोटी-चोटी कुछ चीज़े मैंने हैंक किया हुआ है यह वाला एरिया कुछ ऐसा लग रहा है तो हमारे बेडरूम में यह एक सिटिंग अर्रेंजमेंट हमने किया था जब बनवाय था तो मतलब विंडो के पास ही यहां पर इसको भी मैंने यह जो पीछे कुशन कवर देख रहो यह भी मुझे काफी पसंद है और वहां पर कुछ ऐसे सजाया है तो यह रहा पूरा मेरे बेडरूम का लुक सिंपल रखने की कोशिश क्या है इतना मतलब फ्लावर यह सब सोचा था मैंने की थोड़ा ओरिजिनल फ्लावर लगा दू बट ताहीम नहीं मिला एक्चली तो इसलिए जितना हो पाया बट कभी-कभी ऐसा होता है न हम लोग जो सोचते वो हो नहीं पाता है तो वटेबर यहां पर कुछ ऐसे मैंने सजाया है इस पर पूरे अपने घर को अभी दिवाली का साम और इवनिंग हो चुका है तो यहां पर मैं पुरा रेडी हूँ उरली यहां पर सजारी हूँ लग भग मुझे एक या फिर देड़ घंटा लगा यह बड़ी सी यहां पर कलरफुल रंगोली करने में फिर उसके बाद मैं रेडी होके पूजा करके यह यहां पर दिया मैंने लगा दिया है तो आप लोग बताना यह रंगोली आपको कैसा लग रहा है बहुत टाइम नहीं था मेरे पास एक देड़ घंटे बस थे तो उतने में जो हो पाया मुझसे तो यह रंगोली रही तो दिये भी मैंने अच्छे से लगा दिये हैं सारे ला मैं इसे देखने में बहुत अच्छे लगते हैं लेकिन अभी हम लोग एक रिच्वल फॉलो करने वाले जो अडिसा में बाड़ बाड़िया कहा जाता है मतलब जो अंसेस्टर से उनको पूजा किया जाता है तो चलिए देखते हैं वो हम लोग किस तरह से कर रहे है तो यहा क्राकर ऐसे मतलब बंबाला नहीं इस तरह का लगाना होता है तो वो हमने यहां पर लगाया फिर अभी स्काइब में आप देख रहे हो कितने प्यारे प्यारे सुंदर सुंदर क्राकर यह देखे तो दोस्तों हमने बहुत एंजॉय किया यहां पर पूरे हमारे अपार्टमे तो I just hope दोस्तों आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर किसी बेरीजन से अच्छा लगाए दिन प्लीज लाइक कर देना अगर मेरे चैनल पर नहीं हो आप लोग प्लीज सब्सक्राइब करना मत बूला मैं आपसे मिलती हूँ बहुत ही जल्ब वित अनादर वीड तिल दिन बबाई थैंक यू तेक चेर